हेलो एवरीवन वेलकम अगेन टू लंग्रेदितिमन तो हम कर रहे थे क्लास 6 का ही चैप्टर नमबर 7 जल संसाधन एवं संरक्षन तो जिसमें हमने 27 कुश्चन लास्ट वीडियो में कर लिये थे तो चलिए इसके आगे के कुश्चन हम स्टार्ट करते हैं हर कुश्चन जो है वो आप लोगों को ध्यान देना जरूरी है वीडियो पूरा देखना है स्टार्टिंग से एंड तक तो देखिए चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए और बै माही नदी का उद्गम इस्थल कहां से है मध्य प्रदेश में विंध्याचल परवत से माही नदी का उद्गम होता है माही नदी राजिस्थान के किन जिलों में बहती है तो यह बास्वारा और प्रताबकर इन दो जिलों में बहती है और उसके बाद यहां से वहे खंबात की खाड़ी में चली जाती है और वहीं हमने लूनी नदी के बारे में पढ़ा था कि वह कहां चली जाती है कच के खाड़ी में चली जाती है माही नदी की प्रमुक सहायक नदी कौन सी है 31 question है माही नदी अपना जल कहां ले जाती है तो यह मद्य प्रदेश में विंद्याचल परवत से इसका उद्गम होता है पासवाणा प्रतापगड जिलों में बहती है और उसके बात ही है खंबात की खाड़ी में चली जाती है नेक्स्ट देखिए बान गंगा नदी का उद्गम इस्थल किस जिले में है बान गंगा नदी का उद्गम इस्थल किस जिले में है तो यह जैपुर जिले में है इस नदी का उद्गम इस्थल जो है वह है जैपुर से है अरावली की बैराट पहाडी से पान गंगा नदी का उद्गम कहां से होता है? तो हमने देखा जैपुर जिले में ही बैराट की पहाडी से इसका उद्गम होता है कौन सी नदी का पानी भरतपुर में घहना पक्षी राश्ट्रे उद्ध्यान में नम भूमी का निर्मान करता है? तो देखिए 6th class है जिसमें question number 34 है chapter number 7 का ये question आपके exam में आ चुका है कौन सी नदी का पानी भरतपुर में घहना पक्षी राश्ट्रे उद्धान में नम भूमी का निर्मान करता है? तो ये है बान गंगा नदी जो की भरतपुर में घहना पक्षी राश्ट्रे उद्धान में जाकर भूमी कत हो जाती है किस नदी को अरजुन की गंगा कहा जाता है? तो अरजुन की गंगा कहते हैं बान गंगा नदी को next देखिए question 36 घगर नदी का उद्गम इस्थल कहा है? घगर नदी का उद्गम इस्थल कहा है? तो यह हिमाचल प्रदेश में सिवालिक की पहाडियों से निकलती है तो घगर एक अंतह प्रवाही नदी है जो की राजिस्थान में ही वहीं पर ही लुप्त हो जाती है तो इस नदी का उद्गमिस्तल कहां से है? हिमाचल प्रदेश में सिवाले की पहाडी से घगर नदी किस प्रकार की नदी है? तो यह एक आंतरिक प्रवाह की नदी है गगर नदी राजिस्थान में किस जिले में प्रवेस करती है तो हिमाचल प्रदेश से आती है यह है और फिर हनुमानगर में जाकर प्रवेस करती है फिर स्रीगंगा नगर में जाती है और वहीं तक इसका अंत हो जाता है वहीं पर यह भूमिकत हो जाती है इसलिए इसे क्या क करती है हनुमान गर्जिले में और फिर श्री गंगा नगर में जाकर भूमेगत हो जाती है नेक्स्ट देखिए 40 कुशन घंगर नदी किस प्राचीन नदी की सहाइक नदी मानी जाती है तो इसका प्राचीन नाम क्या है सरस्वती नदी इसे माना जाता है पंडित जवालाल नहरू ने किसे आधुनिक भारत के मंदिर कहा तो बहु उदेश्य नदी घाटी पर्योजनाओं को पंडित जवालाल नहरू ने क्या कहा आधुनिक भारत का मंदिर तो बहु उदेश्य नदी घाटी पर्योजनाओं क्या होती है जहां पर कई प्रकार के उदेश्य जो है वो पूरा कर लिये जाते हैं यहां पर देखिए नदियों पर बांध बनाने से जल विद्धुत उत्पादन होता है सिचाई, पेजल, ब्रक्षारोपन, भुमिगत जल इस्तर्व को बढ़ाना, बाड़ पर नियंत्रन पाना, म्रद्धा का जो कटाव है उसे रोकना, परेटन, यह सारे उदेश्य जब एक जगे पूरे होते हैं, तो उसे बहु उदेश्य नदि गाड़ी परियोजनाई कहते हैं। अभी वो इन कुशन को यदि कर लेते हैं, तो यह पूरा चेप्टर ही कवर हो जाता है। लेकिन फिर भी आप लोगों के लिए यह है कि आप लोग चेप्टर जो है उसको अच्छे से पढ़िए। में इस्तित है। चंबल नदी पर बना चितोड़ गड़ में कौन सा बांध है? तो चितोड़ गड़ में राना प्रताप सागर बांध है। चंबल नदी पर बना कोटा जिले में कौन सा बांध है? तो कोटा जिले में जवाहर सागर बांध और कोटा बैराज बांध है। तो हमने देखा कि चंबल परियोजना के अंतरगत कुल चार बांध बने गांधी सागर बांध और उसके बाद राना प्रताप सागर बांध, जवाहर सागर बांध और कोटा बैराज बांध। नेक्स्ट देखिए, चंबल नदी परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है जल्गविद्दूत और सिच्चाई की सुविधाएं उपलब्द करवाना. माही बजाज सागर परियोजना किन राजियों की संयुक्त परियोजना है? जैसे हमने देखा चंबल परियोजना जो की राजिस्थान और मद्य परदेश की संयुक्त परियोजना है वही राजिस्थान और गुजरात इन दोनों की संयुक्त परियोजना है माही बजाज सागर पर्योजना चीक है और जो की माही नदी बासवाड़ा और प्रतापगड जिले की है तो यहाँ पर देखिए प्रतापगड और बासवाड़ा जिले से ही माही नदी जो है वह है निकल कर जाती है गुजरात की तरफ तो इससे भी आप याद रख सकते हैं कि यह राजिस्थान और गुजरात की सभी पर्योजना है माही बजा सागर बांद कहां है तो यह पासवाड़ा में इस्तित है माही बजा सागर पर्योजना का मुख्य उद्देश ये क्या है तो इस पर्योजना का मुख्य उद्देश भी वही है कि पे जल जल विद्धुत और सिचाई की सुव उपलब्द करवाई जाएगा वीसलपूर परयोजना का संबन्द किस जिले से है? इंपोर्टेंट कुश्यन है चोकि आपके जोग्रफी में पूछा जा चुका है यह है टॉंक जिले के टोड़ा राइसिंग नगर के पास वीसलपूर गाउं में इस्तित है वीसलपूर बांद कहा है? तो मैंने आपको बताया कि टॉंक जिले के टोड़ा राइसिंग नगर के पास वीसलपूर गाउं में इस्तित है जो की बनास नदी के पास है वीसलपूर बांद से किन जिलों को पेजल आपूर्टी होती है? तो किन को होती है आपूर्टी? किन जिलों को? तो देखिए यहाँ जैपूर, अजमेर और टॉंक और इसके साथ साथ अन्य जो पास के शेत्र है इनको पेजल आपूर्टी की जाती है वीसलपूर परियोजना से सर्दार सरोवर परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो चंबल परियोजना राजिस्थान मद्धिप्रदेश की है माही बजासागर परियोजना जो है वह है गुजरात और राजिस्थान की है बीसलपूर परियोजना जो है वह है टोंक जिले की है वहीं सरदार सरोवर परियोजना जो है वह है गुजरात, मध्यप्रदेश, महराष्ट और राजिस्थान इन चार राज्यों की सैयुक्त परियोजना है और जो बीसलपूर परियोजना है वह है कहां की है राजिस्थान की सर्दार सरोवरबांध कहां इस्तित है? सर्दार सरोवरबांध जो है वह है गुजरात में नर्मदा नदी पर इस्तित है सरदार सरोवरबान से राजिस्थान के किन जिलों को फायदा मिलता है तो चार राजियों की संयुक्त पर्योजना है वहीं राजिस्थान में यह बाडमेर और जालोर में पायदा दिलाती है तो आज हम यहीं तक करेंगे जहां हमने राजिस्थान की प्रमुक नदी घाटी परियोजनाएं देखी चंबल परियोजना, माही बजासागर परियोजना, बिसल परियोजना और सरदार सरोवर परियोजना तो चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में थेंक य प्रमुक नदी टेओे जो प्रमुक नदी तरीके सिए्ट परियोजनाएं दूनाएं जै।